भले ही कोरोना लॉकडाउन में लोग घरों में कैद हो, रोजी रोटी का संकट उनके सामने हो, इनकम का कोई साधन ना हो, लेकिन इस भयंकर स्थिति में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी जेब भरने में लगे हुए हैं, चाहे वो क्वारंटाइन सेंटर में लोगों को पाँच सौ अस्सी रुपए का टमाटर ही खिलाकर क्यों ना हो। घूम गया ना सर, लेकिन छत्तीसगढ़ के एक ही क्वारंटाइन सेंटर का हाल ऐसा नहीं है, बल्कि कई ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जिसमें प्रवासी मजदूरों और बाहर से आए लोगों के नाम पर जमकर भ्रष्टाचार किया गया है। क्या है पूरा मामला विस्तार से समझाएंगे हमारे इस वीडियो में। मेरे आने आदित्य के साथ the rural press dot in देख रहे हैं आप। छत्तीसगढ़ के कांकेर के क्वारंटाइन सेंटर में पाँच सौ अस्सी रुपए प्रति किलो की दर से टमाटर खरीदी करने का मामला सामने आया है। कांकेर जिले के इमलीपारा क्वारंटाइन सेंटर में टमाटर की ये महंगी खरीदी की गई है। स्थानीय जनप्रतिनिधि इसे भ्रष्टाचार का खुला खेल बता रहे हैं, तो वहीं अफसर इस मामले में पूरी तरीके से चुप्पी साधे हुए हैं। लॉकडाउन के दौरान इमलीपारा के क्वारंटाइन सेंटर में अन्य राज्यों से आने वाले मजदूरों व छात्र छात्राओं को ठहराया गया था। इन लोगों की खाने की व्यवस्था में जमकर भ्रष्टाचार होने के आरोप लगाए जा रहे हैं। सूचना के अधिकार के तहत इस मामले को उजागर किया गया। ये घटना सामने आई, ये दस्तावेज सामने आए कि कैसे लोगों को पाँच सौ अस्सी रुपए का टमाटर खिलाया गया। The rural press को मिली जानकारी के मुताबिक इमलीपारा क्वारंटाइन सेंटर में सब्जी बनाने के लिए टमाटर की प्रति किलो पाँच सौ अस्सी रुपए में दर से खरीदी की गई है और इसका बिल लगाया गया है, जबकि उक्त टमाटर की अधिकतम कीमत वर्तमान समय में बीस रुपए से ज्यादा थी ही नहीं। साथ ही अन्य सब्जियों का भी कीमत बढ़ाकर दिखाया गया है, दस्तावेज में इसे बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया गया है। इमलीपारा क्वारंटाइन सेंटर में खाद्य सामग्री की आपूर्ति के लिए आदिम जाति कल्याण विभाग को जिला प्रशासन ने जिम्मेदारी सौंपी थी। विभाग के जिम्मेदारों ने बाजार मूल्य से कई गुना अधिक कीमत पर खरीदी करने का बिल लगाया है और इसका भुगतान भी विभाग द्वारा कर दिया गया है। इतना ही नहीं, क्वारंटाइन सेंटर के लिए खरीदी की गई सामग्री के बिल में जी एस टी व टिन नंबर तक है ही नहीं। दस्तावेजों के मुताबिक इस क्वारंटाइन सेंटर में लॉकडाउन के दौरान व्यवस्था बनाने के लिए एक करोड़ सड़सठ लाख रुपए फूंक दिए गए हैं। इमलीपारा के क्वारंटाइन सेंटर में बाजार मूल्य से काफी महंगे दर पर टमाटर व अन्य सब्जियों की खरीदी को लेकर स्थानीय विधायक और राज्य सरकार में संसदीय सचिव शिशुपाल सोरी ने कार्यवाही की मांग की है। शिशुपाल ने कहा कि अफसरों द्वारा किया गया यह भ्रष्टाचार खुला खेल के जैसे नजर आ रहा है, अफसरों ने गजब कर दिया है। विधायक जी कहते हैं कि इसे हम सरकार तक पहुंचाएंगे और सरकार से इस पर कार्रवाई करवाएंगे। मामले में प्रशासन का पक्ष जानने के लिए कांकेर के कलेक्टर के एल चौहान को कॉल किया। कॉल रिसीव होने के बाद भी कोई जवाब नहीं मिला। इसके बाद मैसेज भी किया गया तो मैसेज में भी कोई जवाब नहीं मिला। तो ये थी कहानी पाँच सौ अस्सी रुपए वाले टमाटर की। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। अगर आप हमारा वीडियो हमारे फेसबुक या ट्विटर पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी फॉलो और लाइक कर दें। धन्यवाद।